किसान साथियों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मार्च के महीने यानी कि गर्मी के मौसम में आप कौन-कौन से सब्जी को लगाकर ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादन ले सकते हैं और आपको मंडी भाव अधिक से अधिक मिल सके, जिससे कि आपका मुनाफा ज़्यादा से ज़्यादा हो सके, और कौन-कौन से वैरायटी को आप लगाना चाहते हैं और कौन-कौन से वैरायटी को लगाना चाहिए जिससे कि उत्पादन आपको अधिक से अधिक मिल सके। इन सारी चीज़ के बारे में आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं। नमस्कार किसान साथियों, मैं हूं प्रहलाद, आप सभी देख रहे हैं आपका अपना चैनल annadataa. अगर आप लोग इस चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। खेती बाड़ी से जुड़ी जो भी जानकारी है वो आपको मिलती रहेगी। किसान साथियों, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो मार्च के महीने में जो आपको सब्जी लगाना चाहिए उसके लिए आप पहले नंबर पे लगा सकते हैं लौकी की खेती कर सकते हैं। किसान साथियों, अगर आप लौकी की खेती करते हैं तो आपको 55 से 60 दिनों में पहला तुराई तोड़ने के लिए मिल जाता है और आप मंडी में सेल कर सकते हैं। किसान साथियों, आपको रेट भी अधिक मिलने वाला है, जो मंडी का भाव होता है, डिमांड होता है, वो भी आपको अच्छा खासा मिलने वाला है। अगर हम बात करें इसमें जो टॉप वैरायटी होता है किसान साथियों, तो वी एन आर कंपनी का एक वैरायटी होता है सरिता, इसको आप लगा के आप इसका उत्पादन ले सकते हैं और मार्केट में सेल कर सकते हैं। उसके बाद हम बात करें तो आप कद्दू की खेती कर सकते हैं किसान साथियों। इसका भी जो जर्मिनेशन होता है वो बहुत ही ज़्यादा होता है, इसको आप लगा सकते हैं। गर्मी के मौसम में बहुत ही ज़्यादा इसका उत्पादन मिलता है। उसके बाद अगर हम बात करें तो आप धनिया की खेती कर सकते हैं किसान साथियों। धनिया की खेती अगर करते हैं तो आपको 40 से 45 दिन में इसे आप हार्वेस्ट करके आप मंडी में सेल कर सकते हैं और अधिक से अधिक आपको रेट भी मिलने वाला है। इसका प्रोडक्शन बहुत ही ज़्यादा होता है और इस समय जो गर्मी का मौसम होता है किसान साथियों, इस समय जो पौधे का विकास होता है बहुत ही ज़्यादा होता है। उसके बाद हम बात करते हैं तो आप करेला की खेती कर सकते हैं किसान साथियों। करेला की खेती अगर आप करते हैं तो आपको 60 से 65 दिन में आपको पहला तुराई तोड़ने के लिए मिल जाता है और मार्केट में आप आसानी से सेल कर सकते हैं। किसान साथियों, इसका आप नर्सरी भी लगा सकते हैं, उस या तो आप इसका डायरेक्ट सोइंग भी कर सकते हैं। तो किसान साथियों, अगर इसको आप लगाने की जो विधि होता है तो उसकी अगर हम बात करें तो कौन से तरीके से आपको इसका खेती करना चाहिए करेला का, तो आप मचान के विधि से भी कर सकते हैं या फिर आप धरती पर भी नहीं कि ज़मीन पर भी कर सकते हैं। किसान साथियों, अगर आप लोग चाहते हैं कि जो करेला के टॉप वैरायटी कौन-कौन से होते हैं तो उसके लिए हमने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ, वहां से जाकर आप वीडियो को देख सकते हैं और जो अच्छे से अच्छे उत्पादन वाला वैरायटी है उसको आप चयन करके उसका खेती कर सकते हैं। किसान साथियों, इसके बाद आप मूली की खेती कर सकते हैं। अगर आप मूली की खेती करते हैं तो 40 से 45 दिन में इससे आपको जो पहला हार्वेस्टिंग होता है वो मिल जाएगा और आपको मार्केट में सेल कर सकते हैं। गर्मी के मौसम में मूली का बहुत ही डिमांड होता है, जिससे कि आपको अच्छा खासा रेट मिलने वाला है। साथ ही साथ आपको जो इसका मंडी का रिस्पॉन्स है वो बहुत ही ज़्यादा मिलने वाला है। इसमें अगर आप दस हज़ार का इन्वेस्ट करते हैं किसान साथियों तो आपको लगभग 2 लाख तक का आपको मुनाफा होने वाला है। इसके बाद आप किसान साथियों लाल साग का खेती कर सकते हैं। अगर आप लाल साग का खेती करते हैं तो आपको 25 से 30 दिन में जो पहला हार्वेस्टिंग होता है वो आपको आसानी से मिल जाएगा और आप मार्केट में सेल कर सकते हैं। गर्मी के मौसम में जो साग का डिमांड होता है वो भी बहुत ही अच्छा खासा होता है और आपको रेट भी बहुत मिलने वाला है। किसान साथियों, अगर हम बात करें कि इसको आप कितने समय तक तोड़ सकते हैं तो जब आप लाल की लाल साग की खेती करते हैं किसान साथियों तो एक लंबे समय तक इसे आप मतलब कटिंग करके आप मार्केट में सेल कर सकते हैं और बहुत ही अच्छा खासा मुनाफा भी कमा सकते हैं। इसके बाद हम बात करें किसान साथियों तो नेनुआ की खेती कर सकते हैं। नेनुआ की खेती भी गर्मी के मौसम में कर सकते हैं, बहुत ही अच्छा खासा इसका उत्पादन मिलता है और मंडी भाव भी बहुत ही ज़्यादा मिलता है। अगर हम बात करें इसके टॉप वैरायटी के बारे में किसान साथियों तो वी कंपनी का एक वैरायटी है आलोक, इसको आप लगा सकते हैं। एक वैरायटी है श्वेता, इसको भी आप लगाकर अच्छे से अच्छा उत्पादन ले सकते हैं। उसके साथ साथ किसान साथियों अगर हम बात करें तो खीरा के भी खेती कर सकते हैं आप। अगर आप गर्मी के मौसम यानी कि मार्च के समय में आप जो खीरा की खेती करना चाहते हैं तो आपको बहुत ही ज़्यादा उत्पादन भी मिलने वाला है और जो बीमारी का अटैक होता है वो भी बहुत कम होता है। अगर इसका आप खेती करते हैं तो आपको 40 से 45 दिन में पहला हार्वेस्टिंग मिल जाएगा और आप मार्केट में सेल कर सकते हैं। जो गर्मी के मौसम में खीरा का डिमांड होता है वो बहुत ही ज़्यादा होता है और अच्छा रिस्पॉन्स आपको मंडी से मिलता है, जिससे आपका जो उत्पादन होता है वो भी ज़्यादा होता है और आपका मुनाफा भी बहुत ज़्यादा होता है। किसान साथियों अब हम बात करते हैं तो इसके बाद आप पुदीना का भी खेती कर सकते हैं। अगर आप गर्मी के मौसम में यानी कि मार्च के महीने में अगर आप पुदीना की खेती करते हैं तो आपको बहुत ही ज़्यादा उत्पादन मिलने वाला है। इसके साथ साथ किसान साथियों गर्मी के मौसम में जो पुदीना का डिमांड होता है बहुत ही ज़्यादा होता है और आपको रेट भी अच्छा खासा मिलता है। इसको आप लगाकर अच्छा से अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं और उत्पादन लेकर आप मंडी में सेल कर सकते हैं। किसान साथियों अगर हम बात करें अगले फसल के बारे में तो आप बैगन की भी खेती कर सकते हैं इस समय में। अगर आप बैगन की खेती करते हैं किसान साथियों तो बैगन को गर्मी का मौसम बहुत ही पसंद होता है और इस समय इसका जो फ्रूटिंग होता है, फ्लावरिंग होता है, बहुत ही ज़बरदस्त का होता है। इसको आप चाहें तो नर्सरी में लगाकर इसके जो इसका बीज होता है उसको आप तैयार करके प्लांट बना के पौधा बनाकर आप इसको ट्रांसप्लांट कर लेते हैं, आपको बहुत ही ज़बरदस्त रिजल्ट मिलेगा। किसान साथियों इसके साथ साथ अगर हम बात करें तो आप भिंडी का भी खेती मार्च के महीने में कर सकते हैं। अगर आप भिंडी की खेती करते हैं किसान किसान साथियों तो आपको मंडी का जो रेट है वो बहुत ही ज़्यादा मिलेगा और आपको उत्पादन भी बहुत अधिक मिलने वाला है, क्योंकि जो गर्मी का मौसम होता है भिंडी के लिए बहुत ही ज़बरदस्त मौसम होता है। इसको आप लगाकर अच्छे से अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। किसान साथियों अगर आप चाहते हैं कि भिंडी के टॉप वैरायटी को कौन कौन सा होता है जिसको आप लगा सकते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहाँ जाकर आप वीडियो को देख सकते हैं। किसान साथियों इसके साथ साथ आप टमाटर की भी खेती कर सकते हैं। गर्मी के मौसम यानी कि मार्च और अप्रैल के महीने में जो टमाटर का खेती होता है बहुत ही अच्छा होता है और इस समय जो उत्पादन होता है वो बहुत ही ज़्यादा होता है। तो आप टमाटर की खेती भी कर सकते हैं। इसके लिए पहले आपको जो इसका नर्सरी होता है वो तैयार करना पड़ेगा और 35 से 40 दिन के बाद इसको आप ट्रांसप्लांट करके मेन प्लॉट में लगाकर इसका आप खेती कर सकते हैं। किसान साथियों आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताएं। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और अपने किसान साथियों के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। खेती बारे जुड़ी जो भी जानकारी है वो आपको मिलती रहेगी। मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए अंदाज के साथ। जय किसान।